जै शमाताजे, हाद देख नमस्कार, आप सभी का भिवादन करती हूँ, एक जो प्रश्न है, वो बड़ाई अजीव है, इस पर कोई वीडियो बनाने का भी मुझे समझ में नहीं आया कि कोई आचित्य हो सकता है, लेकिन जाने क्यों, कुछ तो शमाताजी की प्रिर्णा होग मुझे लगा कि इस पर बात की जाए, किसी भाई ने कहा, वो युवा है, प्रौड है, मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे यूट्यूब के ही, नीचे ये कोईश्चन आया है, कि सहज योग में अवमन नहीं लग रहा है, वो आनन्द नहीं आ रहा है, ये आनन्द है क्या चीत् सुख, दुख, जो भी आ रहा है, ये बाहर से आ रहा है, हमारे कर्मों से आ रहा है, शरीर से, मन से, बुद्धी से, ये जो हमारे विचार हैं, ये जो चीजी हमने बना रखी है, अग्यानता में, बहुत गूड़ी कठी कर रहे हैं, तो ये उससे जो भी कुछ चल रहा होग तो आप नहीं घबड़ाएंगे, वो धीरी देधोरी बहुत बध्यम गती से घुमती है और जो पेरी-फेरी वो बहुत तेज घुमता है, तो शिमादा जी ने एक बाद एक जगक कही है, अगर आप पेरी-फेरी पर रहेंगे ना, अंदर नहीं आएंगे, आप सुबह का ध्य जो पेरी-फेरी होती है, आप वहाँ चल रहें, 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 ठहरना नहीं चाहेंगे, तो एक tangent ठ्योरी होती है, जो वाँ उसको बाहर फैंक देती है, जब बाहर फैंक जाते हैं, तो हमको फिर मज़ा नहीं मिलता है, आनन नहीं मिलता है, तो जो प्रीम का आनन्द है, वही आपको नहीं मिल रहा है, तो पहले तो हमको अपनी आत्मा से प करके नहीं रखा, सहेज योग मिल जाना वास्तों में बहुत आसान है, लेकिन उस पर ठहरना, उस पर कारे करना मुश्किल तो है, तो हर चीज हमको बैटे बिठाए नहीं मिल सकती है, पकी पकाई चीज मिल रही है, हम खा रहे हैं, हम उसको डैजेस्ट कर रहे हैं, किस तरीप आप नियम पालन करते हैं, कि हमको इतने बजे नाश्टा कर लेना चाहिए, हमको इतने बजे खाना खालेना चाहिए, हमको इतने बजे ओफिस जाना या पना जगा जाना, सब नियम पालन करते हैं, लेकिन हम जब सहेज योग में आ जाते हैं, तो उसका नियम पालन नहीं कर हम सुबह साथ बजे उठते हैं फिर हम वो सामीत जान करते हैं तो उसे क्या होगा हम श्रीमाता जी का लेक्चर सुन लेते हैं बहुत अच्छी बात है आप दस लेक्चर सुन लीजिए हम उसको कब जजब करेंगे एब्जॉर्ब कब करेंगे जब हम शांती के साथ सुबह के बातावरण में हम चुपचा बैठ जाएं अगर हम उस समय लेक्चर नहीं भी सुन रहे हैं अगर आप एक दम अपने साथ बैठ जाएं तो भी आप बहुत उची जगह जा सकते हैं आप मेर विचारिता में अपने आपको देखने लगें तो भी आप उची अवस्था में ज अजब आपका कारे को इस दोता है । कई बार किया होता है जह हम में इल हम शुरू में आते हैं बड़े चमतकार इसलिए होते हैं कि मां कुलीने उत्त oynवती तो नहीं जानीwe कितने आयाम आपको देख्याती है तो चक्रों का भी दन пошically जाते हैं इससे बहुत सारे जाता है, हमारे बहुत सारी रोग दूर हो जाते हैं, हमारे बहुत सारी परिशानिया थो जो बहुत सारी परिशानिया थे वो दूर हो जाती हैं, हमारे सुभाव बदल जाता है, एक आंतरिक सुभाव होता है, बाहर से देखने में शायद किसी कुना लगे, पर अंदर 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 अ तो फिर मज़ा क्यों नहीं आएगा, क्यों नहीं हमको आनन्द मिलेगा, तो ये आंतरिक आनन्द की बात है, अगर हम से भौतकी में इसे खोजेंगे, इस शरीव मन बुद्धी के होने वाले जो परिशानी अगर हम उन में सोचेंगे, कि ये सब हमारे साथ हो रहा है, तो हमें कोई आनन्द नहीं आ रहा है, तो फिर एक साधक ये नहीं बोल सकता है, दूसरी सी मुझे ऐसा लगता है कि जब हम लोग पहली बार को तैरा की सीख रहे हैं, मान लेजे, कोई विधा सीख रहे हैं, मैं इसको तैरा की ही ले लूँगे, कि जब कोई तैरा की सीख रहा होता ह वो उसको अपने दोनों हाथों को नीचे लगा कि उसको तैड़ना सिखाता है तुम हाथ पॉमारो लेकिन इतना उसको विश्वास रहे कि अगर वो डूबेगा तो कोच उसको उपर उठा लेगा ऐसी ही अध्यात में भी है आप चलेंगे आपके जो गुरु हैं वह आपको सम बारा होगा तब तो अच्छा लगा होगा लेकिन जब कोई तराक बन जाता है तो हाथ धीरे से खीच लिया जाता है अब आप तहरो आपका confidence आपकी मैनत अब काम आएगी तो अगर वो मैनत ही नहीं हुए तो हम पुना डूबेंगे अब तो हाथ हट गया है ने क्योंकि पर परिक्षा में पूछा जाएगा जब जीवन में परिक्षा हो रहे हैं पढ़ाई में परिक्षा हो रहे हैं एक क्लास की परिक्षा हो रहे हैं तब हम दूसरे क्लास पर जाते हैं तो क्या आध्यात में कोई परिक्षा नहीं होगी आध्यात में परिक्षा नहीं होते हैं एक आत्मा हैं, आपको सब पता है, कि हमारे शरीर में क्या आंतर आया, हमारे मन विचार में क्या आंतर आया, हमारे बुद्धी पहले कहां कहां भाग रही थी, अब कितनी स्थिरूई है, ये सारी चीजें हमें पता चलनी चाहिए, क्योंकि मैं आत्मा हूँ, और मैं इस शरीर के तो शरीर मेरा गुलाम है, आत्मा शरीर की गुलाम नहीं है, तो जब तक आध्यात्मिक चिंतन नहीं होगा, और सुबह का ध्यान नहीं होगा, आप अपने चैतने दूसरों को देंगे नहीं, प्रेम नहीं होगा, केवल मेरी नजर दूसरों पर है कि वो ऐसे हैं, वो वैसे है उनको ऐसे करना चाहिए, उनको वैसे करना चाहिए, परमात्मा हमारी नहीं सुनेगा, वो बोलेगा तुम देखो, तुमें क्या करना चाहिए? तो जब ये हमारे अंदर आ जाता है एक शांती आ जाती है तो फान बाहर गुजर रहे होते हैं आप बहुत शांत हो जाते हैं तो आप अपने पर ध्यान देजे कि आपका चित कहां कहां दोड रहा है और क्या खोज गया रहा है बाहरी बहुती चीजे हम मर जाएंगी ये हम क्या लेके जाने वाले और हमको पता है कि ब्रत्यों आएगी तो पता नहीं क्या क्या कष्ट होंगे इससे भी मन डरता है पता नहीं किस प्रकार हमारे ब्रत्यों आएगी हम अपने कर्म को अच्छा रखें हम अपने आपको साधें हम ध्यान करें फिर ब्रत्यों को जैसे डरना जरूरी है, अपने प्रती थोड़ा भै रखें, कि मैं क्या कर रहा हूँ या क्या कर रही हूँ, कहीं किसी को हम चीत नहीं कर रहा है, चलिए मैं नहीं जानती कि आप क्या कर रहे हैं, लेकिन आप में का मुझे आनद नहीं आरा पहले की तरह, तो पहले वही बात होगी क बहुत कुछ शमाताजी ने आपका हल किया होगा और जब माने कहा कि अब तुम आगे बढ़ो तुम सहज योग फैलाओ तुम देखो चिंतन करो तुमने सहज योग के लिए क्या क्या किया है ऐसी कौन सी चीज किया क्या तुमने किसी की तकलीफें दूर की है आपको शमाताजी ने ये भी तो ताकत दी है हमने अपनी तकलीफें दूर करी हमने दूसरों की भी तकलीफें दूर करी और तकलीफें हम कौन दूर करते हैं दूर शमाताजी करते हैं पर उन्होंने हमें नमित बताया है वो बार-बार कहते हैं कि आप काम करिए आप आप आनन्दित रही और लोगों को आनन्द प्रदान कीजे तो ये जो चीजें हमको शमाता जी दे गई हैं हमको तो इसका पालन करना ही पड़ेगा और नहीं तो फिर हम वहीं मतिबरख किस्तिति में जाएंगे योगबरश्ट किस्तिति में जाएंगे फिर हमारा क्या होगा हमको कुछ नहीं पता सबको पता है ये बात की जब आत्माय जानती है और अच्छे से हमें अगर मुक्ती नहीं होती है तो पता हैं क्या क्या टॉर्चर भी मिलते हैं तो हमको ये सब क्यों सहना है और ये सुक्षम ज्यान की बाते हैं इसलिए अपने सुक्षमता पर हमको ध्यान देना चाहिए तो आप ऐसा न कहें आप दुनिया में फिर कहीं भी जाएंगे आपको आनद नहीं मिलेगा अगर सही जोग में आनद नहीं मिला श्यमता जी के द्वारा नहीं मिला मा आदे शक्ती के कृपा में अगर नहीं मिला अपने आपको जानने के बाद नहीं मिला तो मैं कहती हूँ कि दुनिया के किसी भी कोने में आपको आनद नहीं मिलेगा एक ने कहा जी मैं अब तो श्यमता जी नहीं कहते हम तो जी राम राम कहते हैं क्योंकि शुमातर जी ही तो आदिशक्ति है ना वो अब मुझे बता रहे हैं कि वो क्यों नहीं शुमातर जी आदिशक्ति हैं फिर वो पारवती सुरूप है तो मैं शंकर जी को देखती हूँ फिर शंकर जी से मैं शुमातर जी के भक्त राम है रा अच्छी बात है कितने गोप गोपियों का जनम हो रहा है जब आप रीव बर्थ में जाएंगे कितने लोग हैं जो समय साधत है या पूर्ण उनको पूर्णता नहीं मिलीती वो फिर कल्यूग में जनम लेकर के भक्ति करके अपने को पूर्णत कर रहे हैं और ये भी आप जान रहे हैं कि बिना कुणिने जागरण के उनकी भक्ति पूर्णत नहीं होगी क्योंकि भगवान शिक्रिशन ने आकर के गोप गोपियों की कुणिनी जागरण की थी उनकी कुणिनिया नाच रही होती थी तो जब हम इतना सब कुछ जान गए हैं तो आज जब हमारी कुर्णी निमा आनन्दित हुई है तो हमें आनन्द नहीं आ रहा तो इसका मतलब है कि हमने समझा ही नहीं सहज्यों को सहज्यों को जान देने के बाद उससे लगन लगने के बाद तो आप ये कह सकते हैं कि मेरा प्राण चला जाए पर मेरा ये आनन्द नहीं जा सकता आशा है आपको ये बात समझ में जरूर आई होगी जैश्य मातेजु